ये पावर है हमारे XYS 350 amplifier board की।
तो संजय भैया नाम है उनका, वही पैकिंग करके भेजे हैं मेरे को। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से पैकिंग किया था, जो मेरे प्रोडक्ट को कोई भी खरोच नहीं पहुंची है। Thank you technical maker.
So hello guys, I hope you all are doing great. So guys, आज की इस वीडियो में मैं न्यू स्पीकर और अपने 12 इंच के सबवूफर की टेस्टिंग करने वाला हूं और एक 8 इंच के सबवूफर की भी टेस्टिंग करने वाला हूं with XYS 350 amplifier board. Okay, so guys, ये है अपना GBM brand का 100 वाट इसकी RMS power है और 270 वाट हैंडलिंग पावर है। तो इसकी प्रॉपर अनबॉक्सिंग करेंगे। ये पैकेजिंग है, इसकी बॉक्स है इसका, तो इसको साइड रखते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि क्या क्या मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और गाइस, ये है वो एम्पलीफायर जो कि हमारा मोस्ट पावरफुल एम्पलीफायर बोर्ड है क्लास डी का, जो अपने पास अवेलेबल है XYS 350, जिसमें IC लगी हुई है TPA 3251। So guys, ये जो बोर्ड है 790 वाट RMS power का बोर्ड है, स्टीरियो एम्पलीफायर बोर्ड है। इसमें आप 220 वाट के दो स्पीकर और एक 350 वाट का सबवूफर बहुत ही इजीली ड्राइव कर सकते हो। ठीक है, तो ये इसकी पैकेजिंग है और अंदर हमारा एम्पलीफायर है। और गाइस, न्यू स्पीकर वगैरह है, सबवूफर न्यू है, तो टेस्टिंग देखना पूरी एंड तक। और गाइस, ये है अपना 12 इंच का सबवूफर। ओके, आज इसकी भी प्रॉपर अनबॉक्सिंग करेंगे, तो वीडियो को लाइक जरूर करना गाइस, कुछ बढ़िया होने वाला है इस वीडियो में। तो इसको भी साइड में रखते हैं अभी हम। और उसके बाद गाइस, अपने न्यू ब्रांड के PDS brand के 12 इंच के स्पीकर्स हैं 200 वाट में, इनकी प्रॉपर टेस्टिंग करने वाले हैं हम। और बहुत बढ़िया स्पीकर है, that's why I am promoting this. तो वीडियो पूरी एंड तक देखना। और लुक वाइज और साउंड क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा स्पीकर है ये, तो इसकी प्रॉपर टेस्टिंग करेंगे। PDS की ब्रांडिंग आपको मिलेगी। ओके, और गाइस, ये जितना भी सामान मैं आपको दिखा रहा हूँ हमारे एक कस्टमर का, हमारे एक सब्सक्राइबर का ही ऑर्डर है। तो प्रॉपर टेस्टिंग होगी, वीडियो पूरी एंड तक देखना। हाई क्वालिटी सबवूफर है, हाई क्वालिटी स्पीकर्स है और हाई क्वालिटी अपना एम्पलीफायर है क्लास डी का, जिसकी एफिशिएंसी 90% है। और जो गाइस अपने AB class के एम्पलीफायर बोर्ड होते हैं उनकी एफिशिएंसी 70 to 75% होती है। तो प्रॉपर टेस्टिंग होगी, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। आइए गाइस, अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या क्वालिटी मिलेगी स्पीकर, सबवूफर और एम्पलीफायर्स की और एम्पलीफायर की। So let's go. सबसे पहले हम अनबॉक्स करेंगे PDS के 200 वाट के स्पीकर को, जिसकी पैकेजिंग कुछ ऐसी है। 12 इंच का स्पीकर है, आप देख सकते हो। ओके, और अच्छा खासा बॉक्स है। अभी ओपन करते हैं इसको।
एक प्लास्टिक कवर हमें देखने को मिलेगा स्पीकर के ऊपर, और ये कुछ फिनिशिंग है इसकी, पेपर कोन है, PDS audio की ब्रांडिंग भी आपको टॉप में देखने को मिलेगी कैप पे, ठीक है। पंच बहुत अच्छा आने वाला है, I think base भी अच्छा आएगा इस स्पीकर में। तो पीछे से कुछ ऐसा लुक है इसका, ठीक है। 300 what max power होगी इसकी, 200 what RMS power है, PMPO। Okay guys, woofer speaker PDS 12 inch का चेसी देख सकते हो। बाकी इसकी जो स्पेसिफिकेशन है इसके बॉक्स पे प्रॉपर लिखी हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सो गाइस, इसकी जो मैग्नेट साइज़ है हमारे सबवूफर की 155 20 है, और ये हमारा स्पीकर है, सुपर डीलक्स यहाँ पे लिखा हुआ है। 12 इंच का सबवूफर है, अच्छी क्वालिटी है। और इसमें जो वॉइस कॉइल है वो 2.5 इंच की वॉइस कॉइल है। ओके, तो 2.5 इंच की वॉइस कॉइल है, तो क्वालिटी भी अच्छी होगी। बाकी टेस्ट करने के बाद हमें पता लग ही जाएगा। ओके, तो ये कुछ लुक है, आप देख सकते हो। जो रिंग्स वगैरह हैं बहुत अच्छी तरीके से लगी हुई हैं, और ये क्वालिटी है। ओके, PDS tested, यहाँ पे होलोग्राम भी देखने को मिलेगा आपको, और ये क्वालिटी है, ठीक है। 155 20 इसकी मैग्नेट साइज़ है। तो अभी इसको साइड में रखते हैं, इसकी टेस्टिंग भी होने वाली है। उससे पहले मैं आपको जो हमारा 8 इंच का सबवूफर है JBM का, जिसका एक्चुअल what है 100 वाट और जो हैंडलिंग पावर है वो 270 वाट है। ये देखिए गाइस, ये इसकी पैकेजिंग है। ओके, JBM rocks, इसकी कैप पे ब्रांडिंग मिल जाएगी, रबर सराउंड है सबसे अच्छी बात, और बहुत हैवी ये माइका है, ये पेपर नहीं है, ये माइका है। ओके, और ये भी कुछ अपडेट हुआ है, पहले ये फोम में आता था पर अब ये रबड़ में आने लग गया है, ठीक है। और ये पेपर कोन हुआ करती थी पहले, अब ये माइका कोन है, और कैप भी अच्छी क्वालिटी की है, माइका कैप है I think, paper नहीं आई। ओके, उसके बाद गाइस ये पीछे से लुक है, इसकी किट देखिए गाइस, क्या क्वालिटी है किट की। ओके, इस पर लिखा हुआ है, मेंशन है 275 what RMS और पीक पावर जो 1500 वाट है, पर एक्चुअल जो है इसकी 100 से लेके 150 तक होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी। ओके, बाकी 100 वाट के एम्पलीफायर से इसको आप प्रॉपर चला सकते हो, अच्छा खासा आउटपुट इससे ले सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ लुक है इसका अपने JBM brand का, और इसकी जो मैग्नेट साइज़ है वो इसके बॉक्स पे हर एक चीज़ लिखी होगी। तो गाइस ये इसकी स्पेसिफिकेशन है, 8 इंच का सबवूफर है, हैंडलिंग पावर यहाँ पे 275 वाट है, पीक पावर यहाँ पे 1500 वाट है, 90 dB sensitivity, और जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो 32 हर्ट्ज़ टू 180 हर्ट्ज़ तक है। उसके बाद 4 ओम का सबवूफर है जो कि अपनी क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड्स के लिए परफेक्ट है, mm है, ठीक है, मतलब 8 इंच का सबवूफर है। ओके, और इसकी कॉइल का साइज़ यहाँ पे बॉक्स पे लिखा नहीं है तो देख के पता लग जाएगा। और 2 इंच की इसमें वॉइस कॉइल है। ओके गाइस, क्वालिटी अच्छी है, इसीलिए मैंने इसका स्टॉक लिया है। तो अभी इसकी टेस्टिंग भी करेंगे हम, इसको ओपन करके ही रखते हैं। ओके गाइस, तो ये हमारा 8 इंच का सबवूफर था जो कि हमारे कस्टमर जिनका नाम है शैलेश जी, तो उन्होंने बाय किया है। अभी हम 18 इंच का जो सबवूफर है उसकी भी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं क्योंकि टेस्टिंग करके दिखानी है। ऑलरेडी मैंने लास्ट वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग आपको दिखाई थी, बस टेस्टिंग नहीं दिखाई थी, तो आज टेस्टिंग भी करेंगे हम। मैंने इसको बहुत यूज़ करा है इस सबवूफर को और मुझे बहुत ज़्यादा पर्सनली पसंद है ये ब्रांड, हाउले ब्रांड का सबवूफर है। और ये हमारा ब्लू कलर में बहुत बहुत सेक्सी लुक लग रहा है यहाँ पे इस सबवूफर का, देख सकते हो। और ये पैकेजिंग है, बहुत हैवी क्वालिटी की पैकेजिंग यहाँ पे दे रखी है। ओके, और ये अपना प्लास्टिक कवर है, ठीक है। तो ये क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी, हाउले ब्रांड की यहाँ पे आपको ब्रांडिंग मिलेगी, ठीक है। और I think ये पेपर है यहाँ पे, ओके। और ये कैप भी पेपर की है। और ये फोम सराउंड है अपना। टर्मिनल जो है अच्छी क्वालिटी के इसमें लगे हुए हैं, स्प्रिंग वाले टर्मिनल है, जिसको आप बहुत ही इजीली यूज़ कर सकते हो कनेक्शन वगैरह करने के लिए। बस डायरेक्ट आपको प्रेस करना है, ज़्यादा झंझट नहीं है। ओके, 12 इंच का सबवूफर है, अच्छी क्वालिटी है, 2.5 इंच की वॉइस कॉइल है इसमें। तो अभी इसको साइड में रखते हैं, इसकी स्पेसिफिकेशन दोबारा से देख लेते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने ऑलरेडी दिखा रखी है। 1800 वाट पीक पावर है इसकी, कार वगैरह में बहुत परफेक्टली वर्क करेगा ये, ठीक है। 4 ओम का सबवूफर है, 12 इंच, 420 वाट RMS power है। पर इसको आप XYS जो 350 हमारा एम्पलीफायर है ये, इससे भी यूज़ कर सकते हो। जो इसकी रेटेड पावर है वो 300 टू 350 वाट है। ओके, तो आप XYS 350 से इसको यूज़ कर सकते हो। और जो पीक पावर है वो ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन है 1800 वाट्स, ठीक है। तो टेस्टिंग करने वाले हैं, बढ़िया तरीके से टेस्टिंग करेंगे ताकि आप लोगों को देखने में मज़ा आए। ओके, तो पूरी एंड तक वीडियो देखना। और अपना ये XYS 350 है, इसकी भी अनबॉक्सिंग कर ही देते हैं अब सब लोगों के सामने कि इसमें क्या क्या आपको मिलता है एक्स्ट्रा। एक्स्ट्रा तो कुछ नहीं मिलता, सब कुछ लिमिट में मिलता है, पर बहुत अच्छी क्वालिटी का टेक्निकल मेकर की आपको यहाँ पे ब्रांडिंग मिलेगी, बॉक्स के ऊपर भी मिलेगी, जो कि अपना ही ब्रांड है। ओके, आज तक कोई इशू नहीं आएगा इस, कोई प्रॉब्लम नहीं आई जिसको मैंने ये सेल किया है, मतलब किसी भी कस्टमर का ख़राब रिव्यू नहीं आया है अभी तक। ओके, ये इसका इंक्लोजर है, upper case and lower case, यहाँ पे ब्रांडिंग है, ठीक है। उसके बाद 200 वाट के 2 speaker ड्राइव करेगा ये, और 350 वाट का सबवूफर। और ये सिनी ऑडियो एक चाइना की कंपनी है जो इसको बनाती है, पर ये अपने ब्रांड के साथ आपको मिलेगा। नॉब्स वगैरह इसके साथ है, सारे स्पेयर्स है जो कि इनक्लोज़र को फिट करने में आपको काम आएंगे। ओके, उसके बाद गाइस ये इसकी मेन यूनिट है, ठीक है, XYS 350 की फ़ैन मिलेगा आपको, 3255 इसमें ओरिजिनल IC है, हर तरफ से पैक्ड है। और मैं आपको बता दूं, जब मैं इसको टेस्ट करता हूँ, ठीक है, इसको प्रॉपर नहीं खोलता हूँ मैं, बस आपको यहाँ से मैं इस तरीके से काटता हूँ, बस इस पेपर को मैं इस तरीके से काटता हूँ। थोड़ा काटना था पर ज़्यादा कट गया है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद मैं इसको लगाता हूँ और उसके बाद यहाँ पे ब्लू लाइट ऑन हो जाती है, ये देखिए, जिससे मुझे पता लग जाता है कि एकदम ओके है। उसके बाद मैं इसको कस्टमर के पास भेजता हूँ। पर आज मैं आपको प्रॉपर टेस्ट करके भी दिखाने वाला हूँ, मतलब प्रॉपर टेस्टिंग मिलेगी आपको इसकी, ठीक है। पीछे भी ब्रांडिंग मिलेगी XYS 350, पीछे भी मेंशन है, और इसके साथ आपको स्क्रू ड्राइवर भी मिलेगा। ओके, उसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूँ इसका एक स्टिकर, इसका स्टिकर है, आप इसको ऐप के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हो इस एम्पलीफायर को, ठीक है। ये इसके स्कैनर्स हैं, आप गूगल प्ले स्टोर पे आप स्कैन करोगे इनको तो ऑटोमेटिकली आप I think Google से इसके एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आप ऐप से भी इसको कंट्रोल कर सकते हो, इसका base and treble and all, ठीक है। ये पूरी इसकी 5 नॉब्स है। ये दो हमारे सबवूफर की फ्रीक्वेंसी और वॉल्यूम को कंट्रोल करेगी। ये हमारा मास्टर वॉल्यूम है, ये पूरा 360 घूम जाता है, और इसी में हमारा प्ले एंड पॉज बटन है, और ये speaker के बेस एंड ट्रेबल है, ठीक है, दोनों नॉब्स। तो बहुत ईजी टू इंस्टॉल है, डायरेक्ट आपको बस प्लग इन प्ले करना है इस एम्पलीफायर बोर्ड को, ज़्यादा झंझट नहीं है। ओके, बहुत बढ़िया एम्पलीफायर बोर्ड है, अब तक का सबसे फेवरेट और सबसे पावरफुल एम्पलीफायर बोर्ड जो करंटली अपने पास अवेलेबल है यही है। उसके बाद अपने पास TDH 7498E है, उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, उसमें बेस आपको बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो अभी टेस्टिंग करने वाले हैं, तो अभी इसको साइड कर देते हैं। पूरा सेटअप हमने कर लिया है, और जो अपनी पावर सप्लाई है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो कि XYS 350 class D amplifier board के लिए एकदम परफेक्ट है, इसी के लिए ये बनी है, ठीक है। तो ये 36 वोल्ट 20 एम्पियर की पावर सप्लाई है, पीछे मेंशन भी है, देख सकते हो, ठीक है, 36 वोल्ट 20 एम्पियर। इसके पीछे आपको फ़ैन भी मिलेगा, एकदम वर्किंग फ़ैन होगा। और ये सारे इसके आउटपुट्स हैं, टोटल आपको 3 आउटपुट्स मिलेंगे 36 वोल्ट 20 एम्पियर के, ये इसका AC input है, ठीक है। बहुत ईजी टू इंस्टॉल है, एम्पलीफायर और पावर सप्लाई के कनेक्शन करना भी बहुत ईजी है। ओके, तो एम्पलीफायर अपना एकदम रेडी है, मैंने न्यू को खोला नहीं है क्योंकि आफ्टर लुक इसका कुछ ऐसा ही होता है इसको असेंबल करने के बाद, एकदम पैक्ड है जो मैं कस्टमर को भेजूंगा, और ये अपना एकदम असेंबल्ड है। तो इसी को ऑन करके मैं इसकी पावर दिखाने वाला हूँ, जिसमें 3251 अपनी IC लगी हुई है, TPA 3251, जो कि टेक्सास इंस्ट्रूमेंट की IC है, अमेरिका की एक कंपनी है, ठीक है। और जो गाइस TPS में लगी हुई है TPIC, तो TPIC की इफिशियंसी 90% होती है, वहीं अगर आप TDIC की इफिशियंसी पूछो तो 85% होती है। एट the end आपको TPIC की इफिशियंसी ही अच्छी मिलेगी, ठीक है। तो गाइस कनेक्शन कर लेते हैं, तो ये सारे इसके कनेक्शन है, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ मेंशन है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ओके गाइस, तो असेंबल करने के बाद सारी नॉब्स वगैरह फिट होने के बाद कुछ ऐसा लगेगा ये हमारा टेक्निकल मेकर का एम्पलीफायर XY-s350H, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे सब कुछ रिटर्न है, मेंशन है। ये स्पीकर लेफ्ट है हमारा, ये स्पीकर राइट है, जो कि 200-200 वाट के हैं, मतलब आप 220 वाट के चला सकते हो, पर करंटली हम 220 वाट ही यूज़ कर रहे हैं अपने जो स्पीकर्स हैं। उसके बाद ये सबवूफर है अपना, जो कि 350 वाट का हम यूज़ कर सकते हैं, 350 ही हम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद गाइस ये है पावर सप्लाई के लिए टर्मिनल, जिसमें आप 18 to 38 volt की पावर सप्लाई दे सकते हो, पर आपको 36 से ऊपर नहीं जाना है, वरना जो इसके कैपेसिटर वगैरह है वो बर्न आउट हो सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे आपको जैक भी मिलेगा पावर सप्लाई इनपुट के लिए, ठीक है। आप जैक के थ्रू भी पावर सप्लाई दे सकते हो और टर्मिनल के थ्रू भी दे सकते हो। ये इसके ऑडियो इनपुट है, USB के थ्रू आप ऑडियो इनपुट दे सकते हो इसमें, और ऑक्स के थ्रू भी और ब्लूटूथ के थ्रू भी ऑडियो इनपुट दे सकते हो। आउटपुट्स वगैरह मैंने आपको दिखा दिए हैं, वायर वगैरह मैंने ऑलरेडी कनेक्ट कर रखे हैं। एम्पलीफायर, इस एम्पलीफायर की जो नॉब्स है, पोटेंशियोमीटर है, वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ, थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। तो 5 टोटल इसमें पोटेंशियोमीटर है। जो फर्स्ट दो नॉब्स है हमारी, ये फ्रिक्वेंसी की है सबवूफर की, ये वॉल्यूम का है, ठीक है। उसके बाद ये मास्टर वॉल्यूम है हमारा, जो कि 360 घूमेगा प्रॉपर, ठीक है। इसी में हमारा प्ले एंड पॉज बटन है। उसके बाद ये जो हमारे 200 वाट के दो स्पीकर है राइट एंड लेफ्ट में, ये उसके ट्रेबल और बेस के लिए कंट्रोल है। ओके, तो बहुत सॉर्टेड है एम्पलीफायर, बहुत इजी टू इंस्टॉल है, इतना कॉम्प्लिकेटेड मेरे को पहले भी नहीं लगा और अभी भी नहीं लगता है। तो गाइस करते हैं टेस्टिंग स्टार्ट, कनेक्शन करते हैं। सो गाइस, अगर ये कोई वीडियो माइनर देख रहा है तो सजेस्ट करूँगा कि किसी बड़े की हेल्प जरूर ले कनेक्शन करने से पहले पावर सप्लाई वगैरह में। ओके, सो गाइस ये हमारे राइट एंड लेफ्ट स्पीकर के हैं। ओके, ये हमारा सबवूफर का है, ठीक है। तो सबवूफर में कनेक्शन कर लेते हैं, बहुत इजीली हो जाएंगे, इजी कनेक्शन है। ओके, उसके बाद minus. Okay, so guys left speaker के कनेक्शन हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद राइट स्पीकर के कनेक्शन कर लेते हैं। ओके गाइस, तो स्पीकर के कनेक्शन भी हो चुके हैं, ठीक है। और गाइस ये जो मैं इसमें वायर यूज़ कर रहा हूँ, कार के जो हैवी म्यूजिक सिस्टम्स होते हैं उनके लिए यूज़ होती है, और म्यूजिक सिस्टम के लिए भी ये सबसे ज़्यादा यूज़ होती है ये वायर। I think 16 gauge की ये वायर है, तो बहुत अच्छा आउटपुट आपको मिलेगा। और वायर बहुत ज़्यादा मैटर करती है गाइस, अगर आप अच्छा एम्पलीफायर यूज़ कर रहे हो और अच्छा आउटपुट चाहते हो तो, ठीक है। Okay guys, power plug in करते हैं। ये अपना पावर प्लग है, तो इनपुट करते हैं।
ओके गाइस, हमारा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है, ठीक है। और गाइस मैं बता दूं, जो हमारे शैलेश भाई हैं जिन्होंने ये सब ऑर्डर किया है, उन्होंने तो ये ट्विटर भी ऑर्डर किए हैं, ठीक है, 8 8 वाट्स के, जो इस एम्पलीफायर बोर्ड के लिए उन्होंने लिए हैं, ठीक है। तो आप ये भी ले सकते हो मेरे थ्रू, आपको कैटलॉग में ये मिल जाएंगे, पर क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखना गई। तो गाइस ये 8 वाट के ट्विटर्स हैं, आप इसको ही बाय कर सकते हो मेरे थ्रू। उन्होंने 4 मंगाए तो उनको 4 कोरियर करने वाले हैं हम। Okay so guys, proper setup हमने कर लिया है, टेस्टिंग करना रह गया है, तो फाइनली टेस्टिंग करते हैं। और मैं चाहता हूं कि गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, इस वीडियो को अभी कर दो गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियोस के लिए, क्योंकि फ्यूचर में ऐसी वीडियोस ही आने वाली है अपने चैनल पे, Technical Maker VLOGS पे। उसके बाद गाइस हम 8 इंच का जो सबवूफर है, जिसको मैंने अभी साइड में कर रखा है, इसका बेस भी आपको टेस्ट कराने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम 12 इंच के सबवूफर की टेस्टिंग कर रहे हैं यहाँ पे, और 2 स्पीकर्स की। तो देखते हैं परफॉर्मेंस कैसा है हमारे XYS 350 का, क्या इतने हैवी सबवूफर speaker को ड्राइव कर पाएगा ये, जो कि 8 8 ओम्स में है। पर आप अगर इसमें 4 ओम यूज़ करोगे, ठीक है, स्पीकर्स में, तो आपको और अच्छा आउटपुट मिलेगा। पर करंटली मैं यूज़ कर रहा हूँ 8 ओम्स, ठीक है। सो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। पेयरिंग करते हैं और टेस्टिंग करते हैं अपने ऑडियो सिस्टम की। So let's go. So guys ये है अपना ब्लूटूथ एक्टिव हो चुका है, पेयरिंग हो चुकी है। अब साउंड प्ले करते हैं। ओके, सबसे पहले हम बेस टेस्ट करने वाले हैं।
ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਤਲ ਤੂੰ ਮੈਂ ਐਸਕੋਬਾਰ ਚੱਕਿਆ, ਦੱਸੋ ਕਿਨੇ ਪਿੰਜਰੇ 'ਚ ਸ਼ੇਰ ਟੱਕਿਆ। ਬਿਗ ਸਟੈਪਰਾਂ ਨੇ ਚੱਕਣੇ ਸਟੈਪ, ਡਾਕੂ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦਾ, ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਆਖੇ ਉਹ ਖੋ ਲੈਣਾ।
ओके गाइस, तो अभी मैं थोड़ा पास से दिखाऊंगा आपको, जो बेस एंड ट्रेबल है उनको थोड़ा छेड़ेंगे और देखेंगे क्या परफॉर्मेंस और अच्छी मिल सकती है हमें। तो एम्पलीफायर को हम हाथ में उठा सकते हैं, कोई भी करंट वगैरह नहीं लगेगा हमें, ठीक है। तो साउंड हम दूसरा प्ले करेंगे थोड़ा अच्छा सा, ओनली बीट्स। थोड़ा बेस बढ़ाते हैं, बेस फुल है, फ्रीक्वेंसी फुल है अपने एम्पलीफायर की, साउंड एकदम फुल है, एकदम फुल कर दिया है मैंने फोन के थ्रू भी और एम्पलीफायर के थ्रू भी, तो ये प्रॉपर रिस्पॉन्स है। ओके, थोड़ा बेस कम करते हैं सैटेलाइट speaker का, अभी बेस कम कर दिया है दोनों स्पीकर्स का। सबवूफर की फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम करते हैं, फ्रीक्वेंसी कम कर दी है मैंने। सबवूफर एकदम डाउन करते हैं, सबवूफर वर्क नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, सबवूफर का जो वॉल्यूम है और फ्रीक्वेंसी एकदम डाउन कर दिया है मैंने। अब मैं बस speaker का बेस चेक कराने वाला हूँ आपको। अब ये ट्रबल है बस speaker का, साउंड फुल है, ये ट्रबल है हमारे स्पीकर्स का PDS brand के। अभी मैं बेस दिखाने वाला हूँ, फुल कर दिया, ये देखिए। ओके, ओके, तो ये पंच था, speaker एकदम डाउन कर देते हैं। अब ओनली सबवूफर। तो ये अपने सबवूफर की पावर है, इसको आप पंच चेक कीजिए। ओके, तो गाइस ये कुछ टेस्टिंग थी अभी बीट्स वगैरह की। अभी मैं वोकल वाला साउंड भी प्ले करके दिखाऊंगा। तो अभी हम टेस्ट करने वाले हैं sound check, play, sound full है। यहाँ ये पावर है हमारे XYS 350 amplifier board की, technical maker का।
DJ Shubham.
Okay,
बाग को तू शाख मत दिखा, छोटे मुझे आंख मत दिखा, तू रोशनी मत डाल मेरी जात पे, तू सूरज को चिराग मत दिखा।
ये पावर है गाइस, चेक कीजिए वाले। ओके गाइस, तो ये थी कंप्लीट टेस्टिंग हमारे XYS 350 amplifier board की। और दो स्पीकर हैं PDS brand के 200 वाट के और एक हौले ब्रांड का अपना सबवूफर है जिसकी रेटेड पावर 350 वाट है और जो RMS power है वो 420 वाट है। ठीक है, तो ये प्रॉपर टेस्टिंग मैंने दिखा दी है अपने सबसे हैवी एम्पलीफायर बोर्ड जो कि अपने ही ब्रांड Technical Maker का है। अभी मैं टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ बस 8 इंच का सबवूफर अपने स्पीकर्स के साथ जो इसमें ऑलरेडी लगे हुए हैं।
ओके गाइस, तो ये क्वालिटी हमारे 8 इंच के सबवूफर की। सो I hope guys आपको वीडियो में मजा आया होगा। हर एक चीज़ प्रॉपर तरीके से टेस्ट करके मैंने दिखा दी है आपको। ये प्रॉपर सेटअप है जो कि मैंने आज इस वीडियो में आपको दिखाया हूँ। जो हमारे शैलेश जी हैं जिनका ये ऑर्डर है प्रॉपर, उन्होंने बस पावर सप्लाई नहीं मंगाई है, I don't know क्यों नहीं मंगाई है। बाकी वीडियो देखना शैलेश जी, और वीडियो अगर आप देख रहे हो तो कमेंट ज़रूर कर देना ताकि मैं आपके कमेंट को पिन कर सकूँ, ठीक है। और अपना रिव्यू भी डाल देना, अपना जेन्युइन रिव्यू कि आपको ये प्रोडक्ट कैसे लगे। ओके सो गाइस, ये प्रॉपर टेस्टिंग थी हमारे पूरे सेटअप की, जो कि हमारा XYS 350 amplifier है, वो इन्हीं सब चीज़ों को हैंडल कर सकता है। 420 what RMS के ये सबवूफर है और ये 200 वॉट के दो स्पीकर्स हैं और 8 इंच का वो सबवूफर है 100 वॉट का JBM का, उसको भी हमने प्रॉपर टेस्ट करके दिखा दिया है। शैलेश जी ने दो सबवूफर मंगाए हैं JBM के, ठीक है, की। सो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करना। बाकी आपसे कुछ बातें करनी है तो फेस टू फेस करते हैं, let's go. So okay guys, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो में अपनी राय जरूर लिखना, अपने रिव्यू लिखना, जेन्युइन रिव्यू कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और जो हमारे PDS brand के स्पीकर्स हैं उनकी क्वालिटी कैसी लगी, उनकी वोकल क्वालिटी कैसी लगी, उनकी जो फ्रीक्वेंसी रेंज थी वो कैसी लगी, बेस कैसा लगा हमारे सबवूफर का 8 इंच और 12 इंच के सबवूफर का। और हमारा एम्पलीफायर तो है ही आग, टेक्निकल मेकर ब्रांड का XYS 350H 790 watts उसकी RMS power है और जिसमें 3251 जेन्युइन IC लगी हुई है और बहुत पावरफुल IC है, जैसे कि आपने देखा पूरा हिला दिया था ये सेटअप। ओके, अगर गाइस आपको कुछ भी बाय करना है स्पीकर, पावर सप्लाई, एम्पलीफायर, तो आप कैटलॉग में जाके देख सकते हो और ऑल इंडिया अपनी डिलीवरी है। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपने फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे विजिट किया है। ओके, तो वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, let's go.
A few moments later.
Guys जो शैलेश जी का ऑर्डर है वो एकदम पैक्ड हो चुका है, आप देख सकते हो। हमने सबवूफर और स्पीकर्स वगैरह 12 इंच के सब डाल दिए हैं हमने पैकेज में। ओके, ये पूरा पैकेज है उनका। अभी इस पर लेबलिंग वगैरह पेस्ट करेंगे, उसके बाद इसको डिलीवर कर देंगे। ओके, तो शैलेश जी एक बार रिव्यू ज़रूर डाल देना इस वीडियो के नीचे अपना कि आपको पैकेजिंग वगैरह कैसी लगी। तो पैक कर देते जल्दी से, बबल रैप वगैरह प्रॉपर अंदर से एकदम मैंने फिट कर दिया, कहीं हिलेगा डुलेगा नहीं ट्रांसपोर्ट में। So let's go guys, Shailesh ji का पार्सल एकदम रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो, बढ़िया तरीके से पैक कर दिया है। लेबल पेस्ट करके इसको डिलीवर करेंगे हम। ओके, इस तरीके से कुछ पैकिंग की है, बहुत ही हार्ड पैकिंग की है अंदर से भी और बाहर से भी। Okay, thank you.
Hello friend, ये है मेरा शॉप और मैंने जो प्रोडक्ट ऑर्डर किया था टेक्निकल मेकर से, वो प्रोडक्ट मेरे शॉप पे आ चुका है। और ये रहा मेरा प्रोडक्ट, मेरा पार्सल, जो मुझे बहुत ही अच्छी तरीके से अच्छी तरह से मेरे पास आया है। और ये आप देख सकते हैं इसका पैकेजिंग बहुत ही हेवी और अच्छी क्वालिटी से अच्छी तरह से इन्हें पैक करके भेजा गया है मेरे पास। तो जल्दी से मैं इन्हें ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है जो मैंने ऑर्डर किया था कि नहीं। तो मैंने इसे खोल लिया है और बहुत ही थोड़ा टाइम लग गया खोलने में। खोलने के बाद आपको इसको निकाल के दिखाता हूँ जो इसके अंदर क्या-क्या है। तो मैंने सारा सामान निकाल के अपने डेस्क पे रख दिया है जो मैंने ऑर्डर किया था। आप देख सकते हैं सारे सामान अपने डेस्क पे रखा है। दो स्पीकर है 12 इंची का, एक सब वूफर है 12 इंची का, ट्वीटर है 8 इंची का आपका सब वूफर है और एक एम्पलीफायर है। आप देख सकते हैं जो मैंने क्या क्या ऑर्डर किया था। चार ट्वीटर वगैरह सब कुछ है। तो मैंने X350H Bluetooth module से स्टार्टिंग कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं बोर्ड को ओपन कर लिया हूँ और बहुत ही चीप और अच्छी क्वालिटी का बोर्ड आया है। आप देख सकते हैं बहुत ही हेवी क्वालिटी का बोर्ड है और इसमें कुछ सामान भी दिए गई है जो ऊपर से लगाने का पैनल है और नीचे से भी लगाने का पैनल है। और मैं नेक्स्ट ये है 8 इंची का सब वूफर जो बहुत ही हेवी क्वालिटी का है। आप देख सकते हैं इसके कोन वगैरह और सब वूफर बहुत ही हेवी क्वालिटी का है। ये मैंने दो बाय किया है, दो सामने ही है रखा हुआ। तो मैं इसे थोड़ा साइड कर लेता हूँ क्योंकि जगह बहुत छोटा पड़ने के कारण मैं सारा प्रोडक्ट एक साथ नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो पहले मैं इसे थोड़ा नीचे रख देता हूँ और दूसरा प्रोडक्ट आपको दिखाता हूँ। तो इसे पहले साइड कर लेता हूँ। साइड करने के बाद ये दूसरा प्रोडक्ट आ गया है आपके सामने। ये हावला का 12 इंची का सब वूफर है और इसे मैं ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हावला कंपनी का सब वूफर है। इसका थोड़ा बहुत हेवी पैकिंग किया गया है और खोलने में थोड़ा टाइम लग रहा है, तो आप देखते रहिए। और ये हावला कंपनी का सब वूफर है, बहुत हेवी क्वालिटी का सब वूफर है। आप PDS का 12 इंची का स्पीकर, तो इसे भी आपको खोल के दिखा रहा हूँ। ये सारे प्रोडक्ट मैंने टेक्निकल मेकर से बाय किया है और आप भी बाय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। आप एक बार बाय करिए, फिर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा क्वालिटी का उन्होंने प्रोडक्ट दिया गया।
तो ये है मेरा 12 इंची का स्पीकर, 200 वाट का स्पीकर है, RMS power 300 watt का है। ये इसका कोन देख सकते हैं, बहुत ही सॉलिड कोन है, हेवी कोन है। इसे भी मैं साइड में रख देता हूँ। और नेक्स्ट ये आप देख सकते हैं ट्यूटर, जो मैंने 4 बाय किया था, 8 ओम 4 ओम 8 वाट का स्पीकर है। ये मैंने 4 बाय किया था। और ये सब ट्यूटर बहुत ही हेवी क्वालिटी का ट्यूटर है, आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से मेरे प्रोडक्ट मेरे पास पहुंच गए हैं। कोई भी चोट नहीं लगा, कहीं भी टूटा फूटा या थोड़ा सा भी इधर उधर कुछ भी नहीं हुआ है। बहुत ही अच्छी तरीके से इन्होंने पैकिंग किया था, टेक्निकल मेकर ने पैकिंग किया था, संजय भैया भी पैकिंग किए थे, जिससे मुझसे बात हुआ था, संजय भैया नाम है उनका, वही पैकिंग करके भेजे हैं मेरे को। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से पैकिंग किया था, जो मेरे प्रोडक्ट को कोई भी खरोच नहीं पहुंची है। Thank you technical maker, thank you Sanjay भैया, आपको ये प्रोडक्ट आप मेरे पास डिलीवर करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद जनाता हूँ। सो धन्यवाद and thank you so much. आप देख सकते हैं सारा प्रोडक्ट बहुत ही अच्छी तरह से आ गया है मेरे पास और बहुत ही हेवी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। तो दोस्तों आप भी बाय कर सकते हैं और बाय करने के लिए आप संजय भैया टेक्निकल मेकर से कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।